हां तो दोस्तों क्या आल चाल दोस्तों आज की इस वाली वीडियो में बात करने वाले हैं टोयोटा फोर्चुनर के नए वाले मोडल के बारे में तो थोड़ा भी इंटरेस्ट है ना तो वीडियो एंट तक देखना सारी चीजों के बारे में बात करने वाले आज की इस वाली उसके चक्कर में इसकी डिजाइन लीक हो गई है तो यही इसके थुरू अपन पता लगा लेंगे कि नहीं वाली फॉर्टॉनल में क्या क्या अपडेट्स आने वाले हैं तो बात कर ले तब यह गाड़ी किस पर बेस होने वाली बेसिकली यह जो गाड़ी है आपको जो लैंड का अपडेट आएगा तो उसमें भी आपको यह यह वाला प्लेटफॉर्म देखने को मिलने वाला है और जो बात करें इस गाड़ी की इंजन के बारे में डीजल आएगा नहीं आएगा तो वही डीजल डेफिनिटली इस गाड़ी का आएगा क्योंकि हाल फिलाल जो आप सेल लेता है और इसलिए अब टोयोटा टूपट एलेटर के डीजल इंजन पर आपको काम करती वी कााउन का जो है 2.4 लिटर आपको जो है पेट्रोल इंजन है और बेसिकली बात करें यह गाड़ी की तो पूरी चेंज होती ह्यापको ये गाडी देखने को मिलने वाली है थिलाल जो फोर्चो न है उसे कोई Dead देखने को मिलने वाला है रियर की बात करता हो आपको CC की एलिड लैंप आपको इस गाडी में देखने देखने को मिलने वाला है जैसे दो बात करने इंतिर जीसे में आपको यहाँ है उसक्डेता वाल पर आती है ऑर खोलाने वाल है वांस को मार बताया कि आप को है डीजन हाइ flooded do कोई manual नहीं रहेगा अब सिफ गाड़ी पूरी पेट्रोल और डीजल दोनों में automatic ही हाईगी क्यों अब इसमें hybrid technology आती है तो hybrid में automatic ही pair होता है manual नहीं होता है तो manual वही इस वाली गाड़ी में आपको अटतावा देखने को मिलने वाला है अब आयाते दोस्तों अपने इस गाड़ी के launch date की तरफ तो भई launch date कब तक होने वाली हाल फिलाल जो यह Toyota की टोकोमो है वो अभी tease की गई है वहाँ पर तो basically उसको भी थोड़ा time लगेगा मैने लगेंगे launch होने में तो नी नी करते करते भई 2014 के end तक इस गाड़िंग अन्वील हो जाएगा इंडिया में तो दोस्तों आज किस वाली वीडियो में इतनी था चैनल सब्सक्राइब कर दो वीडियो को भी लाइक कर दो और कुछ कमी रे गई हो तो भई definitely मुझा बताना मैं improve करूँगा तो थैंक्यू बाइ